Everyone, my name is Puneet Vashistha. क्या आपने भी कभी सोचा है कि आप अपने हिस्ट्री को देख सको जब आप एक आदि मानव से इवोल्यूट हुए हो? क्या आपने ये भी सोचा है कभी कि आपका आने वाली फ्यूचर जनरेशन कैसी होगी, आने वाला फ्यूचर हमारा कैसे होने वाला है? तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं इस वीडियो में कि time travel क्या Possible है, हम अपने फ्यूचर और पास्ट को देख सकते हैं। तो हम इसके अगर हिस्ट्री की बात करें तो साल 1895 में एच जी वेल्स ने एक नोवेल लिखा था जिसका नाम था टाइम मशीन नोवेल। ये एक साइंस फिक्शन नोवेल था जिसके अंदर टाइम मशीन का कुछ कॉन्सेप्ट दिया था। इस नोवेल के बाद में बहुत सारी कुछ ऐसी मूवीज आई हैं, बहुत सारी ऐसी थ्योरीज आई हैं जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई हैं। जैसे कुछ मूवीज आपको मैं बताऊँ, एक मूवी आई थी इंटरस्टेलर करके, एक मूवी आई थी बैक टू the future करके। तो बहुत सारी ऐसी कुछ मूवीज और थ्योरीज आई हैं जो हमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगती हैं। उसमें एक कुछ थ्योरी फेक भी थी, कुछ थ्योरी उसमें रियल भी थी। उसमें एक थ्योरी ये थी कि मार्च 2003 में एक एंड्रयू कार्लसन नाम का बंदा जो एक बहुत बड़ा फ्रॉड करता है, जो कि केवल 800 डॉलर लगा के 350 मिलियन डॉलर तक का अपना बेनिफिट कर लेता है। इसको देखते हुए एफबीआई इस पर एक जांच कमेटी बैठाती है जिसमें पता चलता है कि उसका दिसंबर 2002 से पहले कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। अब ये बहुत ज़्यादा चौंकाने वाली बात थी, इसलिए उसको अरेस्ट कर लिया जाता है। पूछताछ में एंड्रयू कार्लसन से पता चलता है कि वो 250 इयर्स बाद से आया है। अब उसको डेट दे दी जाती है कोर्ट में प्रेजेंट होने की अप्रैल में। अब अप्रैल में वहाँ प्रेजेंट नहीं होता है और कहीं ना कहीं गायब हो जाता है, जो कि आज तक उसका पता नहीं चल पाया। तो क्या इसका मतलब time travel Possible है? तो चलिए बात करते हैं इसके बारे में। तो time travel को जानने से पहले हमें पता करना होगा कि हम टाइम में किस तरीके से ट्रैवल कर सकते हैं। उसमें दो रास्ते हो सकते हैं, या तो आप पास्ट में ट्रैवल करना चाहते हो या फ्यूचर में। हम लोग सबसे पहले बात करेंगे कि आपको फ्यूचर में ट्रैवल करना है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्यूचर में ट्रैवल करने के लिए। स्टार्टिंग में आपकी इसाक न्यूटन ने कुछ थ्योरीज दी थी, जिसमें कुछ थ्योरीज ये हैं जैसे कि लॉ ऑफ इनर्शिया या law of action and reaction. उसमें न्यूटन ने बोला था कि आपका कोई भी ऑब्जेक्ट किसी भी वेलोसिटी या किसी भी स्पीड से या किसी भी जगह ट्रैवल कर रहा है तो उसका जो टाइम रहने वाला है वो कांस्टेंट रहेगा। तो इसी को कॉन्ट्राडिक्ट करते हुए एल्बर्ट आइंस्टीन ने एक थ्योरी दी थी जिसका नाम था थ्योरी ऑफ स्पेशल रिलेटिविटी, जिसमें उन्होंने बोला था कि टाइम आपका कांस्टेंट नहीं रहता है, टाइम आपका स्पीड के हिसाब से भी वेरी करता है। यही कॉन्सेप्ट आता है उनका थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में, जिसमें कि उन्होंने टाइम डायलेशन का कॉन्सेप्ट दिया था। तो आइए सबसे पहले हम समझते हैं टाइम डायलेशन होता क्या है। सपोज कीजिए आपका एक ऑब्जेक्ट आपका अर्थ पे रखा हुआ है, एक ऑब्जेक्ट आपका स्पेस में ट्रैवल कर रहा है विद स्पीड ऑफ लाइट, तो कहीं ना कहीं उनके बीच में जो डिफरेंस आने वाला है टाइम का, उसी को हम टाइम डायलेशन बोलेंगे। तो आइए हम लोग बात करते हैं किस तरीके से हम फ्यूचर में ट्रैवल कर पाएंगे with the help of time dilation. तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप टाइम डायलेशन की हेल्प से अपने टाइम को डिले करा सकते हो या किसी भी ऑब्जेक्ट के टाइम को डिले करा सकते हो फ्यूचर में जाने के लिए। सपोज कीजिए आपका एक ऑब्जेक्ट जो कि आपका अर्थ पे है, एक ऑब्जेक्ट आपका ट्रेवल कर रहा है स्पेस में स्पीड ऑफ लाइट से, तो अगर आपका वो ऑब्जेक्ट जो आपका स्पेस में ट्रेवल कर रहा है, वो 10 साल तक स्पेस में ट्रेवल करेगा विद स्पीड ऑफ़ लाइट तो वही उसके 10 साल जब वो अर्थ पे वापस आएगा, वो 9000 साल के बराबर होंगे। तो आप देख सकते हो कितना बड़ा डिफरेंस है। तो ये कहीं ना कहीं इनकी क्लॉक पे डिफरेंस आया होगा। यही कॉन्सेप्ट हमारा फ्यूचर में जाने के लिए यूज़ हो सकता है। तो कहीं ना कहीं वो 9000 साल आगे चला गया है। इस थ्योरी को प्रूव करने के लिए साल 1971 में कुछ एक्सपेरिमेंट भी किए गए थे, जिसमें कि पाया गया कि थ्योरी ऑफ़ रिलेटिविटी एक सत्य चीज़ है और एक साइंटिफिक प्रूफ इसका हमको मिल गया था। इसके रियल लाइफ एग्जांपल की अगर हम लोग बात करें, आप देखते हो कि सैटेलाइट जो हमारी मूव करती है, उनको कंटिन्यूसली मॉनिटर किया जाता है, क्योंकि उनकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है तो कहीं ना कहीं उनमें टाइम में डायलेशन आता है और वो कहीं ना कहीं इस टाइम को हमें मैच करा कंटिन्यूसली अर्थ के टाइम से हमें उसको कंटिन्यूसली मॉनिटर करना पड़ता है। तो उस चीज़ को भी आप समझ सकते हैं किस तरीके से टाइम डायलेशन का कॉन्सेप्ट वहाँ पर भी यूज़ हो रहा है। अब टाइम डायलेशन के कॉन्सेप्ट के साथ साथ हमारे पास दो कॉन्सेप्ट आते हैं फ्यूचर में ट्रैवल करने के लिए। या तो हम स्पीड का यूज़ कर सकते हैं, जिसका मैंने आपको बता दिया। एक कॉन्सेप्ट आता है, हम लोग मास का भी यूज़ कर सकते हैं। अब मास का कॉन्सेप्ट आप समझने के लिए एक सपोज़ कीजिए आपके पास एक स्पेस टाइम फैब्रिक है, जिसके ऊपर हमने एक बॉल रखी हुई है। जितना ज़्यादा वो स्पेस टाइम फैब्रिक जितना ज़्यादा उसमें मैश बनेगा, जितना ज़्यादा वो नीचे की तरफ़ दबेगा, उतना ही ज़्यादा सपोज़ कीजिए उस बॉडी का, उस ऑब्जेक्ट का मास होने वाला है। जितना ज़्यादा उसका मास होगा, उसके सेंटर में उतनी ही ज़्यादा ग्रेविटी होगी। उस ग्रेविटी को हम यूज़ करके कहीं ना कहीं टाइम डायलेशन कॉन्सेप्ट ले सकते हैं। कहने का मतलब है, जिस ऑब्जेक्ट का मास जितना ज़्यादा होगा, उतनी ज़्यादा उसकी ग्रेविटी होगी, उतना ही ज़्यादा उसमें टाइम डायलेशन का भी कॉन्सेप्ट आएगा। तो इसी कॉन्सेप्ट को यूज़ करते हुए इंटरस्टेलर मूवी में दिखाया गया है कि किस तरीके से ब्लैक होल का यूज़ करके वहाँ केवल दो घंटे अर्थ पे अप्रोक्सीमेटली 50 टू 60 इयर्स का टाइम डिले दिखाते हैं और वो फ्यूचर में कहीं ना कहीं ट्रैवल कर जाते हैं। अब इन्हीं के साथ साथ कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट भी आए हैं, जैसे क्रायो स्लीप नाम का एक कॉन्सेप्ट आया है, जिसमें कि ह्यूमन बॉडी को हाइबरनेट मोड में स्लीप कराकर हम लोग उसको time travel करा सकते हैं। सपोज़ कीजिए एक बंदे को हमने उसकी बॉडी को फ्रीज कर दिया, जिसका कि मेटाबॉलिज्म रेट बहुत ज़्यादा कम हो गया और वो बहुत धीरे धीरे उसकी सेल्स बहुत ज़्यादा धीरे धीरे काम कर रही हैं तो इस केस में वो बहुत लंबे समय तक जीवित रह पाएगा। और समय आने पर उसको जीवित भी किया जा सकेगा या उसकी बॉडी को एक्टिव मोड में लाया जा सकेगा। इसी चीज़ को यूज़ करते हुए हम लोग क्रायोस्लीप का यूज़ करने वाले हैं, जो कि नासा इस पर काम कर रहा है। तो आपने देखा किस तरीके से हम लोग फ्यूचर की तरफ़ ट्रैवल कर सकते हैं। ये आज के समय में बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि हम लोग अगर ऐसा कोई स्पेसशिप बना लें जो कि स्पीड ऑफ़ लाइट से मूव करे तो कहने का मतलब है हम कहीं ना कहीं फ्यूचर में ट्रैवल कर पाएँगे। अब हम लोग बात करते हैं कि अब हम लोग पास में भी ट्रैवल कर सकते हैं। तो पास में ट्रैवल करने के लिए कुछ थ्योरीज हैं या कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट भी किए गए, जैसे कि एक एक्सपेरिमेंट था स्टीफन हॉकिंग ने जो 2009 में किया था, जिसमें उन्होंने एक पार्टी ऑर्गेनाइज की थी, जिसके अंदर शैम्पेन और बहुत सारी ऐसी चीज़ें रखी गई थी, जो कि केवल ये पार्टी ओपन की गई थी उन टाइम ट्रेवल्स के लिए जो बहुत ज़्यादा पास्ट में आगे से आए हैं। लेकिन उस पार्टी में आज तक भी कोई नहीं आया, इसीलिए हम लोग देख सकते हैं कि टाइम में कहीं ना कहीं पास में ट्रैवल करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है।
लेकिन अभी आपको घबराने की बात नहीं है, कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो बताते हैं कि टाइम में आप वापस भी जा सकते हो। जैसे कि ये कॉन्सेप्ट है किप थॉर्न ने जिसके बारे में बात की है, जिसमें कि हमारे स्मॉल वॉर्म होल के बारे में बताया गया है। अब वॉर्म होल एक ऐसी चीज होती है जब आपका स्पेस टाइम फैब्रिक बहुत ज़्यादा मास या ग्रेविटी की वजह से किसी ऑब्जेक्ट के बिल्कुल इतना ज़्यादा दब जाता है कि दूसरी तरफ वो ऑब्जेक्ट निकल जाए, उस केस में हमारा एक वॉर्म होल क्रिएट होता है। अब ये वॉर्म होल बहुत छोटे छोटे क्रिएट होते हैं, जिसके बारे में किप थॉर्न ने बताया था। उन्होंने बताया था कि हम जो ये स्मॉल वॉर्म होल क्रिएट होते हैं कहीं ना कहीं, उनको अगर हम बड़ा करते हैं तो हम लोग टाइम में पीछे भी जा सकेंगे। अब इसको भी कॉन्ट्राडिक्ट करती है कुछ पैराडॉक्सेस हैं, जैसे कि पैराडॉक्स आता है ग्रैंडफादर पैराडॉक्स, जिसके अंदर बताया गया है कि आप सपोज कीजिए आप पास्ट में चले जाते हो और अपने ग्रैंडफादर को जाकर ही किल कर देते हो, तो कहाँ से आपका वजूद आया, आप कैसे पास्ट में चले गए? तो ये भी कहीं ना कहीं वो थ्योरी कॉन्ट्राडिक्ट करती है कि आप पास्ट में जा पाओगे या नहीं। तो ये भी सोचने वाली बात है कि आप पास्ट में नहीं जा सकते हो या जा सकते हो। अगर अब हम इन सारी चीज़ों को कंक्लूड करें तो हमें कॉन्सेप्ट मिलता है कि हम लोग अभी के टाइम पे फ्यूचर में तो जाना Possible है, लेकिन पास्ट में जाने के लिए अभी हमें बहुत सारी इसके लिए रिसर्च करनी होगी। यह पास्ट के लिए ना भी Possible हो, लेकिन इसके लिए एक तरीका है, आपको निराश होने की जरूरत नहीं है। एक तरीका ये है कि जैसे कि अभी हमारा हबल स्पेस टेलीस्कोप या जेम्स वेब टेलीस्कोप ने कुछ इमेजेस कैप्चर की हैं जो कि एक नेबुला की है। नेबुला क्या होता है? नेबुला एक स्टार का एक बर्थ फेज होता है, जिस टाइम पे वो एक बर्थ ले रहा होता है। बहुत सारे क्लाउडी आपके जो पार्टिकल होते हैं उनसे मिलकर एक पूरा स्टार तैयार होता है, उसके बर्थ फेज को हम लोग कहते हैं नेबुला। तो उस नेबुला के बर्थ के टाइम की कहीं ना कहीं कैप्चर की है जेम्स वेब टेलीस्कोप ने इमेज। तो उस इमेज को आप देख सकते हैं। इस इमेज में हम लोग देख सकते हैं कि ये तारा किस तरीके से जन्म ले रहा है। तो ये कहीं ना कहीं बहुत बिलियन लाइट ईयर्स पहले से आ रहा होगा और अभी हमें जाके ये लाइट कैप्चर हुई है। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं आप एक काम कर सकते हो। इसका मतलब ये है कि अगर आपको अपना पास्ट देखना है तो देखना तो Possible हो सकता है, कहीं ना कहीं आप स्पीड ऑफ लाइट से बहुत तेज ट्रेवल करके जाएं, कहीं ना कहीं इसका मतलब हम लोग पास्ट की लाइट को देख सकते हैं। इसका मतलब है कि अगर आपको 1950 की लाइट को देखना है या 1950 के ईयर को आपको देखना है अर्थ पर क्या हो रहा होगा उस टाइम पे, तो आपको स्पीड ऑफ लाइट से इतनी तेज जाना होगा कि जहां तक वो 1950 वाली लाइट पहुंची होगी उससे आगे जाके आप उसको देख सको या उसको कैप्चर कर सको। तो उससे आपको पता चल जाएगा कि क्या उस टाइम पे हो रहा होगा। तो कंक्लूजन में यही बात निकल के आती है कि पास्ट में हम केवल देख सकते हैं, अभी के टाइम पे जाना बहुत ज़्यादा इम्पॉसिबल है, बट फ्यूचर में आज के टाइम पे भी हम लोग जा सकते हैं। बस एक कॉन्सेप्ट आता है जिसका हमारा नाम है रिलेटिविटी का, जिसमें आप टाइम डायलेशन का यूज़ कर रहे हैं और हमें एक ऐसा ऑब्जेक्ट बनाना होगा या ऐसा स्पेस शटल बनाना होगा जिसकी जो स्पीड होगी वो स्पीड ऑफ लाइट से भी ज़्यादा हो या उसके बराबर हो। सो ये कुछ कॉन्सेप्ट है टाइम मशीन का या टाइम को हम लोग किस तरीके से ट्रैवल कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो या इसके बारे में आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें। And please tell me on which topic you want the next video. So thank you so much.